हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टो माई चैनल जैसा कि मैंने पिछले विडियो में आपको बताया था कि मैं अगले बार अगर कुछ बनाती हूं तो वो भी मैं डालूंगी और मैंने कहा था कि घी ही मैं बताऊंगी घी कैसे बनाते हैं घर में इजी ली आसान तरीगे से तो यह मै है तो इसे मैं अभी कुछ देर के लिए छोड़ दूँगी दो तीन घंटे के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि यह तो नॉर्मल हो जाए उसके बाद मैं आगे का आपको बिधी बताऊंगी कि इसे कैसे हम घी बनाएंगे तो फ्रेंज आप देख सकते हैं यह दो अब इसे हमें फेटना है या तो हमें इसे clockwise फेटे या anti-clockwise आप फेटिये लेकिन फेटना एक ही डारेक्शन में है ठीक है तो अब हमें इसे फेटना शुरू करेंगे चस्यों एक और कोसोaza का सुप्सक्राइक यांगे पित ही बनाएंगी डिसीयो आपको एकि कि सिखिेए निद बताए फेटना है यह है जदिएना ऺ्जदप्सात चल्चंभी के ऐसेूबबबबबब्बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरा जो मनाई है मैंने फेटा है इससे पिरा रुके तो यह अब ऐसा दिखने लगा है अब हमें मक्षन को अलग करना है तो हम इसमें पाणी मिला के हलका फेटेंगे अगर गर्मी है जो कि अभी गर्मी चल रही है तो हम इसमें ठंडा पानी मिलाएंगे और ठंड में हम इसमें हलका गुंगुणा पानी मिलाएंगे तो अब हम इसमें पानी डालेंगे तो हम इसमें हलका पानी डाला है इसमें आप हमने का Cleangi कि पानी मिला दिया है है समय हमसेे फिर से फेटेंगे अब अब हैए हम इसे का इना पानी मिला है कि और आप हमक्ता इसे प्रेटेंगे और पानी मिलाने कि आप में इसे फिर से प्राइत क सिंग rescue झाल झाल देखिए हमने जो ये मक्खन में पानी मिलाया तो उसके बाद मक्खन अलग हो गया और ये पानी अलग हो चुका है अब हम इसे हटा लेंगे आप चाहें तो इसको यूज भी कर सकते हैं इस पानी को आप यूज कर लें ये आराम से एजिली खट रहा है मक्खन नहीं जा रहा है आप इसको चान के थोड़ा जो मक्खन बचा हुआ एक्स्ट्रा किर्जा इसमें तो उसे निकाल सकते हैं लेकिन मेरा मक्खन अलग और पानी अलग है तो मुझे चानने किया वशकता नहीं है और आपको भी नहीं पड़ेगी यह देखिए हमारा मक्खन तयार है बिलकुल अब हमारा मक्खन बिलकुल भी तयार है गी बनने के लिए इसे चाहें तो आप एक बड़ और पानी में धोलने ताकि जो भी यह साफ हो जाए तो मैं इसे एक बड़ और धोलेती हूँ पानी में दिखिए मैंने फिर से थोरा सा पानी मिला दिया है एक लास और अब मैं इसे हलका फिर से बस हलका ही धो लेना है ताकि हमारा जो मक्खन का धी के लिए जो शेश्ट बचा है मक्खन जो हमने निकाला है वह साफ हो जाए बस उसे साफ करने के लिए इसे जादा मिला क़राने के जरू नहीं है सिबस हमें साफ करना है धोना ए ऐसा कि देख सकते हैं यह में पानी बढ़ा है और आप देखिए के लिए में अपने मेरु मखन डेडी है पकने चेह पड़ें अब हम एचाश हम आप सकाने अगया है अब आप देखिए हम इसमें मक्षन डाल रहे हैं गयास का फ्रेम कम है अब ही आप देखिए जाते ही इसमें यह जाग नितलाया है मैंने फुरा गरम कर दिया था कडाही पहले से आपको यह कंटिन्यूर्स चलाना पड़ेगा आप नॉन स्टिक में बना रहें नॉन स्टिक अबर आपका कराही है तो उसमें आपको कंटिन्यूर्स चलानी के आशकता नहीं है लेकिन चुकि यह मेरा स्टील पकड़ा ही है, तो मुझे चलाना होगा continuous, क्योंकि यह नीचे सतेगा, लगतार आप इसको चलाते रहें, मावा इसको अलग होने लगा है, और घी हलका हलका हो रहा है, इसे continuous मिलाना है, क्योंकि मैंने स्टील कबड़तन दिया है, आप अगर नॉंस्टिक लेंगे, तो उसमें आपको जादा मिलाने की जरूरत नहीं है, आपको उसे छोड़ भी सकते हैं, समय समय पर, देखिए यह घी मेरा बाहर भी करने लगा है, और यह जो मावा है, वो अलग हो रहा है घी से, इसका स्मेल भी आ गया है, बस इसमें यह ही कि आपको लगतार, चलाना पड़ेगा अगर आपने स्टील का करा ही लिया है, जादा काई नहीं लगता है घी बनाने में आप बना सकते हैं, घी बनाना बहुत ही आसान है, हमें लगता है कि वो बहुत मुश्किल है, लेकिन यह घी बनाना कापी आसान है, थोई दे और इसे पकाएंगे, इसके बाद हम इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे, यह निकल चुका है, कि यह चुका है, तो आप देख सकते हैं, हमारा घी बन के तयार है, बहुत इजी है बनाना, इसे बनाएं घर में ही, और इसी घी में आप खाना बनाएं, देशी है, इजी है बनाना, आप चाहे तो 15-20 दिन के अंतराल पे भी बना सकते हैं, उसके लिए आपको बस इतना करन कि आपको फ्रिज में मलाई ना रखे, फ्रीजर में मलाई रखना है, फ्रीजर में मलाई खड़ाब नहीं होता है, फ्रिज में रखेंगे तो उसको आपको एक हफते के अंदर बना लेना पड़ेगा, तो यह हमारा घी तयार है, प्लीज, डू लाइक, शेर और और प्लीज, कमेंट करें हमारे चैनल पर, थैंक यू, बाइ-बाइ